Hello students, welcome to DDM online classes. मैं राजकुमार, मैं आज आपको economics के चैप्टर नंबर नाइन Purti Ka Siddhant avam loach class 12th के लिए पढ़ाने जा रहा हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। पूर्ति से आशय। पूर्ति से आशय एक वस्तु की उन इकाइयों से है जो एक विक्रेता एक समय अवधि में विभिन्न कीमतों पर बेचने को तैयार है। अन्य शब्दों में पूर्ति एक वस्तु की वह मात्रा है जो कि एक विक्रेता विभिन्न कीमतों पर बेचने को तत्पर है। यानी कि एक विक्रेता जो अलग-अलग कीमतों पर बेचने के लिए तत्पर है वस्तु को, तो उसे हम पूर्ति कहते हैं। पूर्ति के प्रकार, इससे पहले हम समझते हैं कि पूर्ति और स्टॉक में क्या अंतर है। पूर्ति वह होती है जो दुकानदार वस्तु को बेचने के लिए तत्पर है अलग-अलग कीमतों पर, लेकिन स्टॉक जो उसके पास रखा हुआ मौजूद है, किसी समय अवधि में मौजूद है, जो माल मौजूद है उसे कहते हैं स्टॉक। पूर्ति के प्रकार। पूर्ति के प्रकार व्यक्तिगत पूर्ति और बाजार पूर्ति। पूर्ति दो प्रकार की होती है, व्यक्तिगत पूर्ति और बाजार पूर्ति। व्यक्तिगत पूर्ति एक निश्चित वस्तु की एक व्यक्तिगत फर्म द्वारा एक निश्चित समय अवधि में विभिन्न कीमतों पर पूर्ति की जाने वाली मात्रा को व्यक्तिगत पूर्ति कहा जाता है। यानी कि एक वस्तु की एक व्यक्तिगत फर्म के द्वारा या एक निश्चित व्यक्ति द्वारा एक निश्चित समय अवधि में विभिन्न कीमतों पर पूर्ति की जाने वाली मात्रा को व्यक्तिगत पूर्ति कहते हैं। उदाहरण, फर्म एक्स द्वारा दस रुपये पर जून माह में दस हजार जेल पेनों की पूर्ति की गई, यानी कि एक फर्म द्वारा की गई है दस रुपये पर जून महीने में दस हजार पेनों की पूर्ति, तो उसे कहेंगे व्यक्तिगत पूर्ति। ऐसे ही बाजार पूर्ति, एक निश्चित वस्तु की बाजार की सभी फर्मों द्वारा एक निश्चित समय अवधि में विभिन्न कीमतों पर पूर्ति की जाने वाली मात्राओं को बाजार पूर्ति कहा जाता है। यानी कि एक निश्चित वस्तु की बाजार की सभी फर्मों द्वारा, बाजार की सभी फर्मों द्वारा एक निश्चित समय अवधि में विभिन्न कीमतों पर पूर्ति की जाने वाली मात्रा को बाजार पूर्ति कहा जाता है। उदाहरणतः फर्मों द्वारा, सभी फर्मों द्वारा दस रुपये पर जून माह में पचास हज़ार जेल पेनों की पूर्ति की गई। पचास हज़ार जेल पेनों की पूर्ति की गई सभी फर्मों द्वारा। बाजार पूर्ति समस्त फर्मों की पूर्ति का योग है, यानी कि जितनी भी फर्म होती है उनकी समस्त फर्मों की पूर्ति का योग है। पूर्ति अनुसूची। पूर्ति अनुसूची वह तालिका है जो यह प्रदर्शित करती है कि विक्रेता विभिन्न कीमतों पर वस्तु की कितनी मात्रा बेचने को तैयार है। विभिन्न कीमतों पर कितनी मात्रा मात्रा बेचने को तैयार है। यह कीमत तथा पूर्ति की गई मात्रा के मध्य धनात्मक संबंध को दर्शाते हैं। यानी कि पूर्ति अनुसूची के अंदर हम यह देखते हैं कि विभिन्न कीमतों पर विभिन्न वस्तुएँ विभिन्न विक्रेताओं द्वारा किस किस मात्रा में बेची जाती हैं। तो इसमें दोनों में धनात्मक संबंध होता है। धनात्मक संबंध इसलिए होता है कि जैसे कोई वस्तु कम मूल्य होने पर कम बिक्री होती है, जैसे ही उसका मूल्य बढ़ता जाता है तो दुकानदार उन वस्तुओं को ज़्यादा से ज़्यादा बेचना चाहेगा। तो बच्चों, यह था पूर्ति के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन। इसके आगे के पार्ट में हम इसके आगे की चर्चा करेंगे। तो इसी वीडियो के साथ मैं विदा चाहता हूँ। Thank you.